नमस्कार, बड़ी खबर जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 35 ए हटाने की उल्टी गिनती शुरू। सरकार ने ऑपरेशन का नाम भी रखा। आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से खबर आई है, डोभाल ने अपने तीन दिवसीय दौरे के दौरान राज्य प्रशासन, पुलिस, अर्धसैनिक बलों, सेना, राज्य और केंद्रीय खुफिया एजेंसियों के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ विस्तृत चर्चा की है। इस बड़ी आकस्मिक योजना में हर प्रकार की छोटी से छोटी चीजों पर ध्यान रखा जाएगा। कानून और व्यवस्था की स्थिति कैसे काम करेगी, खुलकर सामने रहने वालों से लेकर भूमिगत रहने वाले अलगाववादी केडर की प्रतिक्रिया और मुख्यधारा के राजनीतिक नेतृत्व की प्रक्रिया भी इसमें शामिल है। जिस तरीके से कश्मीर को लेकर लगातार बड़ी खबर आ रही है, उसमें पैंतीस ए से जुड़ी अहम खबरें भी लगातार सामने आ रही है। अब जनता जोरों शोरों से आर्टिकल पैंतीस ए को हटाने की मांग कर रही है। जनता जल्द से जल्द पैंतीस ए को कश्मीर से हटता हुआ देखना चाहती है, जिसे ट्विटर में लेकर आर्टिकल 35 ए ट्रेंड कर रहा है। लोगों का कहना है कि इस बार हम छठ पूजा भी डल झील में मनाना चाहते हैं। साथ ही साथ काफी अन्य ट्वीट भी आ रहे हैं जहां लोग लगातार ट्वीट कर रहे हैं, लेकिन सवाल सबसे बड़ा उठता है, आखिरकार क्या है आर्टिकल पैंतीस ए? अनुच्छेद पैंतीस ए संविधान में शामिल प्रावधान है जो जम्मू और कश्मीर विधानमंडल को यह अधिकार प्रदान करता है कि वह ये तय करे कि जम्मू और कश्मीर का स्थानीय निवासी कौन है और किसे सार्वजनिक क्षेत्र की नौकरी में विशेष आरक्षण दिया जाएगा, किसे संपत्ति खरीदने का अधिकार होगा, किसे जम्मू और कश्मीर विधानसभा चुनाव में वोट डालने का अधिकार होगा, छात्रवृत्ति तथा अन्य सार्वजनिक सहायता और किसे सामाजिक कल्याण कार्यक्रम का लाभ मिलेगा। अनुच्छेद पैंतीस ए में यह प्रावधान है कि यदि राज्य सरकार किसी कानून को अपने हिसाब से बदलती है तो उसे किसी भी कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती है। वर्तमान में इसे हटाने की मांग क्यों हो रही है, सबसे बड़ा ये सवाल। तो अगर बात करी जाए कि क्यों हटाना जरूरी है आर्टिकल पैंतीस ए, तो इसे पहले दलील ये है कि इसे संसद के जरिए लागू नहीं कराया गया था, बल्कि जबरदस्ती प्रधानमंत्री ने अपने आप ही लागू कर दिया था। देश के विभाजन के वक्त भी बड़ी तादाद में पाकिस्तान से शरणार्थी भारत आए थे। इनमें लाखों की तादाद में शरणार्थी जम्मू कश्मीर राज्य में भी रह रहे हैं और उन्हें वहां की नागरिकता दे दी गई है। जम्मू एंड कश्मीर सरकार ने अनुच्छेद पैंतीस ए के जरिए इन सभी भारतीय नागरिकों को जम्मू कश्मीर के स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र से वंचित कर दिया। इन वंचितों में 80% लोग पिछड़े और दलित हिंदू समाज से हैं। ये था आर्टिकल पैंतीस ए के आर्टिकल पैंतीस ए हटाना क्यों जरूरी है, ये साफ कर दिया है। जनता में काफी जोश है, जनता काफी उत्साहित है, आर्टिकल पैंतीस ए को हटता देखना चाहती है। जो Mehbooba mufti बयान देती है कि अगर पैंतीस ए आर्टिकल को हाथ लगाना बारूद जैसा होगा, जो आर्टिकल पैंतीस ए को हाथ लगाएगा उसका हाथ के साथ साथ उसका पूरा जिस्म भी जल जाएगा। Mehbooba mufti के इस विवादित बयान पे, जो भड़काऊ बयान था, इसको लेकर अब देश की जनता का, देशवासियों का खून खौल रहा है और उन्होंने ट्वीट कर कर ये ट्रेंडिंग हो रहा है ट्विटर पर आर्टिकल 35 ए, जिसमें लोग लिखते हैं कि जो इसे छेड़छाड़ करेगा वो जल के राख हो जाएगा। महबूबा इसकी जलन बता रही है कि क्या बड़ा होने वाला है। कपिल मिश्रा ट्वीट करते हुए लिखते हैं, तो तय रहा दोस्तों, इस बार छठ पूजा डल झील के किनारे कश्मीर की धरती पर छठ पूजा करने चाहते हैं तो रजिस्टर करें। एक और ट्वीट करते हुए कपिल मिश्रा, जिस दिन श्रीनगर की डल झील पर छठ पूजा शुरू हो गई, कश्मीर में कोई समस्या नहीं बचेगी। आर्टिकल 35 ए को हटाए, डल झील में छठ मनाए, आओ इस बार छठ पूजा डल झील में मनाए। आर्टिकल 35 ए को हाथ लगाने वालों की हाथ ही नहीं जिस्म भी जल जाएगा। कितनी घटिया सोच है, शर्म करो। लोग कुछ कहते हैं कि पहले ही बता दूं, अगर 35 ए आर्टिकल हटता है तो उसका पूरा क्रेडिट नेहरू जी को जाएगा। अगर नेहरू जी 35 ए ना लगाते तो मोदी सरकार कैसे हटाती। लोग ट्वीट कर कर ये भी कह रहे हैं कि remove article 35 A, rehabilitate Hindus in Kashmir valley, chant the sacred mantras. जब सरकार ने 35 ए को खत्म करने के लिए घाटी में इस हजार जवान भेज ही दिए तो लगे हाथ एक जत्था प्रॉपर्टी डीलरों को भी भेज देना चाहिए, जो आज से ही वहां प्लॉट काटने शुरू कर देते हैं। प्रॉपर्टी डीलरों की घाटी में जरूरत है। लोग ट्वीट करते हुए ये भी कह रहे हैं, चलो एक बार फिर न्यू India बनाते हैं, आर्टिकल 35 ए अबॉलिशन। तो आप देख सकते हैं कि लोग कितने उत्साहित हैं, लोगों के अंदर कितना जोश है। देशवासी ये मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द आर्टिकल 35 से हटे और कह सकते हैं अगर माना जाए तो हो सकता है सूत्रों के हवाले से तो ये जल्द से जल्द खुशखबरी आ सकती है आर्टिकल 35 ए को हटने वाली, और देशवासी काफी खुश भी नजर आ सकते हैं। कश्मीर में Ajit Doval के दौरे के बाद 35 ए को हटाने की खबरों ने पूरे देश में बढ़ाई हलचल। विरोधी इस खबर से सहमे हुए हैं और पाकिस्तान कश्मीर के अलगाववादी और वहां के नेताओं की तो नींद ही उड़ गई है। Mehbooba mufti पूरी तरीके से बौखला गई और अपना मानसिक संतुलन पूरी तरीके से खो बैठी और अपनी आतंकी मानसिकता को तो पूरे दुनिया के सामने दिखा ही दिया। मुफ्ती ने ऐसा बयान दिया कि आपको आतंकी और Mehbooba mufti के अंदर अंतर ही नहीं लगेगा। आपको बता दें कि Mehbooba mufti ने ऐसा क्या कहा जिससे पूरे देश का खून खौलने लगा। पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख Mehbooba mufti ने कहा, 35 ए के साथ छेड़छाड़ करना मतलब बारूद को हाथ लगाने जैसा होगा। उन्होंने आगे कहा कि जो हाथ 35 ए को साथ छेड़छाड़ करने के लिए उठेंगे वो हाथ ही नहीं, वो सारा जिस्म जल के राख हो जाएगा। आपको बता दें कि आखिर क्यों इतना बौखलाई हुई है Mehbooba mufti. उन्होंने अपनी सोच जाहिर कर दी है कि इतना डर क्यों सता रहा है Mehbooba mufti को।
उनको अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी है। पीडीपी लीडर महबूबा कभी नहीं चाहती कि कश्मीर में शांति और अमन फैले। वहां की जनता को उकसाने के लिए Mehbooba mufti कोई भी बयान देने पर उतर आई हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval के जम्मू कश्मीर से लौटने के तुरंत बाद ही दस हजार जवानों की रवानगी का आदेश दिया गया। सरकार के इस फैसले पर सियासी बयानबाजी काफी तेज हो गई है। आर्टिकल 35 ए यानी कि 35 ए को लेकर सियासत गर्म होती दिख रही है। मोदी सरकार के कश्मीर में 10,000 जवानों की तैनाती के फैसले के बाद राज्य को विशेष अधिकार देने वाला आर्टिकल 35 ए को हटाने की सुगबुगाहट तेज हो गई है। गृह मंत्री Amit Shah लगातार कश्मीर में 35 ए को हटाने के लिए काम कर रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहा कि आतंक के खिलाफ ऑपरेशन और कानून व्यवस्था में मदद के लिए इन अतिरिक्त जवानों, जो कि 10,000 संख्या थी, उनको भेजने का फैसला लिया गया है। हालांकि मोदी सरकार ने इस पर कोई भी बयान नहीं दिया है। जो भी Mehbooba mufti इतनी बौखलाई हुई है, Mehbooba mufti की बौखलाहट का कारण सबके सामने आ गया है। अब सरकार को ऐसे आतंक की भाषा बोलने वाली पीडीपी लीडर Mehbooba mufti पर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और इसको तुरंत जेल में डालना चाहिए। ये खुलेआम भारत के खिलाफ जंग का ऐलान जैसा करना है। कैसे एक पूर्व मुख्यमंत्री ऐसी भाषा बोल सकती हैं? Mehbooba mufti और हाफिज सईद में क्या अंतर रह गया है? देखते हैं अब सरकार इस पर क्या कार्रवाई करती है, लेकिन ये बयान बेहद ही घटिया है और आतंक को बढ़ावा देने वाला है। तो आज हमारे साथ हैं अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञ और जानते हैं उनसे कि क्यों Mehbooba mufti इतना बौखलाई हुई हैं, क्यों Mehbooba mufti को इतना डर सता रहा है और उन्होंने इतना घटिया बयान दिया है जो बिल्कुल आतंक की भाषा बोले या आतंकवादी और Mehbooba mufti में जिससे कोई अंतर ही नहीं रह गया। वो खुले आम बोल रही हैं कि उनका हाथ ही नहीं उनका शरीर भी जलकर राख हो जाएगा। क्या समझते हैं इस बड़े बयान से?
ये जो Mehbooba mufti का बयान है या omar abdullah का बयान है, ये बयान उनकी बौखलाहट का प्रतीक है। ये केवल ये बयान तभी देते हैं जब ये सत्ता में नहीं होते हैं। जब से Mehbooba mufti के साथ भारतीय जनता पार्टी का जम्मू कश्मीर सरकार से समर्थन वापस लेके उसकी सरकार गिरी, उसके बाद वो निरंतर बौखलाई हुई है। इस समय वर्तमान में जो 25 जुलाई को गृह मंत्रालय ने ये आदेश दिया कि आतंकवाद निरोधक अभियान व कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए यहाँ से सुरक्षा बलों की 100 कंपनियों को भेजा गया, मतलब 10,000 अतिरिक्त सुरक्षा बल भेजे गए वहाँ, जिसमें सीआरपीएफ की 50 कंपनियां थी, एसएसबी की 30 थी, आईटीबीपी की 10 थी और बीएसएफ की 10 कंपनियां थी।
जी
ये कंपनियां वहां इसलिए भेजी गई कि इस समय जो वहां पे आतंकवाद निरोधक अभियान चल रहा है और कानून व्यवस्था जो आतंकियों को धरपकड़ और उनको सफाया अभियान चल रहा है वो किसी प्रकार कमजोर न हो, पाकिस्तान उनको और मजबूत न कर सके, उनका समूल नाश करने के लिए केंद्र सरकार ने ये कदम उठाया। इस कदम उठाने से पहले वहाँ पर जो भारत के सरकार के मुख्य सुरक्षा सलाहकार हैं Ajit Doval गए और Ajit Doval के आने के बाद घाटी का पूरा दौरा करने के बाद यहाँ Amit Shah से, गृह मंत्री Amit Shah और प्रधानमंत्री से जो उनकी बातचीत हुई, इस पर कश्मीर के जो मामला है उस पर विचार विमर्श हुआ। उस विचार विमर्श होने के बाद जो केंद्र सरकार का एक सुदृढ़ निर्णय है कि हर हाल में कश्मीर में उठ रहे आतंक को, सर उठा रहे आतंक को जमींदोज करने का, उसी की परिणति ये अभियान चलाया। उसमें एक कारण ये Mehbooba mufti जो जनता को भड़काने के लिए कह रही है कि इसमें 35 ये जो अनुच्छेद है उसको हटा दिया जाएगा या धारा 370 पर केंद्र सरकार कुछ करिए। इस मामले में साफ है कि भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान जो मोदी सरकार है उसका खुला एक रवैया है, उन्होंने साफ कर दिया है ये 35 ये जो है और धारा 370 ये स्थायी संविधान में स्थायी प्रबंध नहीं है, ये कुछ समय के लिए किया गया था, इनको हटाया जा सकता है। और वहाँ पर एक, एक देश में दो विधान और दो निशान न चलने के लिए भारतीय जनता पार्टी के श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जो अपनी शहादत दी थी वो इसी कश्मीर के लिए थे। इसलिए ये कश्मीर का ये इशू जो है धारा 370 हटाने का या 35 ए का है, जो वहाँ के नागरिकों को विशेषाधिकार देकर अलगाववादियों को पोषण करने वाला है, उसको हटाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार कटिबद्ध है और वचनबद्ध है। राष्ट्र को उन्होंने लोक, लोकसभा चुनाव में ये वचन दिया है, तो इस वचन को, इस उनके उस वचन को ढाल बनाकर Mehbooba mufti केवल अपने लिए जो आगामी विधानसभा चुनाव वहां होने वाले हैं उस चुनावों को देखते हुए अपने पार्टी का जो गिर रहा ग्राफ है, क्योंकि उनके ग्राफ का मुख्य जो आधार है वहाँ जम्मू कश्मीर में वो अलगाववादी तत्व हैं। अलगाववादी तत्वों पर और उनके पोषण करने वाले, उनको धन देने वाले, उनको समर्थन देने वालों पर केंद्र सरकार निरंतर कार्रवाई कर रही है। वहाँ पर निरंतर एनआईए का छापा पड़ रहे हैं, उनकी धरपकड़ हो रही है, तो इस कारण से उनका आधार खिसक रहा है। उस खिसकते हुए आधार को, जनता की भावनाओं को भड़काकर वो अपना आधार मजबूत करना चाहते।